Hello everyone, welcome back to Saksham family. आज का जो वीडियो रहेगा भाई, यहाँ पे हम अ, सक्षम प्रैक्टिस सेट, ठीक, ये सैटरडे को हो चुका है, इसके कुछ क्वेश्चंस हैं, वो सॉल्यूशन हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। और हाँ, ये जो वीडियो रहने वाला है एज अ रैपिड फायर रहने वाला है, रैपिड फायर जहाँ पे हम कम समय में मैक्सिमम क्वेश्चंस करेंगे और जिसके कोई भी डाउट्स हैं आप नॉर्मली आप इसको, अ, वीडियो को थोड़ा सा अपना रिवीजन वे में ले सकते हैं। तो कोशिश करेंगे इसको कम टाइम में मैक्सिमम क्वेश्चन को करने की। तो सबसे पहले भारतीय संसद में कौन सा शामिल होता है, सभी लोग जानते होंगे, नहीं जानते तो पता होना चाहिए आपको भाई। यहाँ पे इसका जो आंसर होना चाहिए था लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, ये तीनों के तीनों जो है आपके संसद का, आ, पार्ट्स होते हैं या संसद इन तीनों से मिलकर बनती है। सेकंड वन, सेकंड वन आपके पास कौन सा अनुच्छेद यहाँ पे सही सुमेलित है, तो आपको ये बताना था इसको फर्स्ट सेकंड वन टू थ्री। आप लोग क्या कर सकते हैं, देखिए कोशिश यहाँ पे ये है कि आपको कम समय में मैक्सिमम कंटेंट मिल जाए, सो that कि टाइम का, अ, सेव हो पाए। तो आप जो है इसको वीडियो को पॉज कर सकते हैं, पॉज करने के बाद जो है आप चीज़ों को देख सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहली बात है, यहाँ पे यार अनुच्छेद 243, क्या ये पंचायत और राज्यों का गठन, अ, 243 आप इसको पढ़ लेना, ये एच इसमें कौन सा सही होने वाला है, तो आपके पास 1 2 3 ये वाले जो है आपके पास सही हो जाएगा, ठीक है। तो पंचायतों का गठन है बी में, जी में आपके पास शक्तियां हैं और यहाँ पे पंचायतों का करा, करा, करा रोपण की शक्ति है, तो इसे थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, निम्न में से कौन सा एक दबाव समूह की भूमिका निभाता है। दबाव समूह का मतलब क्या होता है, ये वो है कि यार जो अपने हितों की रक्षा के लिए, बचाव के लिए सक्रिय रूप से संगठन जो होता है। तो इसमें आपके पास जो ये I N T U C है, अब ये I N T U C क्या होता है, Indian National Trade Union Congress, इसकी ये फुल फॉर्म होती है। इसी टाइप से अक्सर एग्जाम में क्या पूछा जाता है आपके पास बी एम एस, इसका अगर आपने नाम सुना था वेल एंड नहीं सुना तो आप सुन लीजिए, यह है भारतीय मजदूर संघ। तो इनको, इनसे मिलकर आपके पास क्या होता है, आपके ये वो लोग होते हैं जो क्या करते हैं, संगठित रूप से, अ, किसी चीज़ का, अ, ब-, अ, बचाव करते हैं, ठीक। इसके अलावा हमारे पास एक और आता है जो ये देखो, ये वाला तो एग्जाम में अक्सर पूछा गया है, एक आपके पास आता है ए I T U C. चलिए खैर आगे बढ़ेंगे, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है। अगेन यहाँ पे आपके पास राष्ट्रीय सुरक्षा कानून जो है वो 1982 का नहीं है, ये आपके पास 1980 का, आ, हो जाता है, ठीक है। पहला, इसके बाद पहला निवारक जो निरोध था अधिनियम 1952, जी नहीं, ये आपके पास 1950 का है, ठीक। इसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, इसलिए आपके पास केवल 3 वाला यहाँ पे इसका आंसर हो जाता है। सही सुमेलित के बारे में बात हो रही है तो आंतरिक सुरक्षा जो व्यवस्था अधिनियम है वो 1971 का है। आगे बढ़ते हैं, संसद के किस व्यक्ति की सदस्यता तब समझी, अ, समाप्त समझी जाती है जब वो बिना सदन को सूचित किए अनुपस्थित रहता है। तो सदन में अनुपस्थित नहीं होगा कितने दिनों तक भैया, 60 दिनों तक अगर बिना वो सूचना दिए हुए अनुपस्थित है तो सदस्यता उसकी खत्म हो जाती है, ठीक। और जो सदस्यता है वो आपका किससे है, आपका आर्टिकल 104, सॉरी 104 नहीं, 101 4 से रिलेटेड है, ठीक है, इससे संबंधित है। चलिए आगे बढ़ेंगे, भारत के संचय निधि से धन निर्गमन पर किसका नियंत्रण होता है, ये आप सभी लोग जानते होंगे। देखिए इसमें होता है आपका संसद का। संसद आपके पास क्या होता है, देखो अनुच्छेद 266 जो होता है, अनुच्छेद 266, ये आपके पास क्या बोलता है, एक जो संचित निधि होती है उसका गठन यहाँ पे किया गया है। और दो सौ सड़सठ एक में क्या है, आपके पास आकस्मिक निधि है। आगे बढ़ेंगे, राष्ट्रपति चुनाव संबंधी विवाद किसे निर्देशित किया जाता है? तो देखिए राष्ट्रपति संबंधित जो विवाद होता है वो आपके पास कौन करता है, ये उच्चतम न्यायालय करता है। आगे बढ़ेंगे, भारत के राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे? तो यहाँ पे जो ये थे भैया, ये थे आपके पास पीवी गिरी। कहाँ पीवी गिरी? ये वी वी गिरी, सॉरी। इनको भारत रत्न मिला है, राजेंद्र प्रसाद जी को भी भारत रत्न मिला है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। ज्ञानी जैल सिंह भैया इन्होंने वीटो पावर लगाई थी, पता होगा आपको। नीलम संजीव रेड्डी, इससे दो फैक्ट जो आपसे पूछा जाता है, एक तो ये थे आपके पास भैया सबसे युवा, फर्स्ट थिंग, और सेकंड इसमें ये पूछा जाता है कि निर्विरोध, ठीक है, ये निर्विरोध भी रहे हैं, तो निर्विरोध राष्ट्रपति अगर आपसे पूछा जाए तो ये इसमें आंसर हो जाता है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों से शोषण से संबंधित है? आप सभी लोग जानते होंगे यार, आर्टिकल 24। देखो जो 23 है वो बलाश्रम है, ठीक है, ये बलाश्रम है, और ये आपके पास क्या है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है बच्चों के लिए। इतनी बात सभी को क्लियर होनी चाहिए, तो अभी आपके लिए 24 हो जाएगा। बाकी आपके पास जो अनुच्छेद 17 है ये अनटचेबिलिटी के लिए होता है, अस्पृश्यता का अंत जिसे बोला जाता है। और आपके पास 19 जो अनुच्छेद है यहाँ पे कुछ स्वतंत्रताएं दे रखी, कौन कौन सी स्वतंत्रताएं हैं यहाँ पे, यहाँ पे कम से कम आपको जो स्वतंत्रता मिली हुई है, जिसमें आपके पास वाकई में व्यक्ति की स्वतंत्रता है, शांतिपूर्वक संगठन, संघ बनाना, निर्वाचन संचालन, देश के में कहीं भी घूमने फिरने का, ठीक है, तो इस टाइप से होता है आपके पास। अच्छा, एक इसमें आपके पास, चलिए खैर आगे बढ़ते हैं, अभी फिलहाल इसको पढ़ते रहिएगा, थोड़ा सा रिवीजन करवा देते हैं। प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? निहित है। तो प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, प्रेस की स्वतंत्रता। अब जो ये प्रेस की स्वतंत्रता आती आती है, ये आपका आएगा भाषण की स्वतंत्रता के अंतर्गत। तो मतलब देखिए इसमें क्या क्या आएगा, बोलकर हो गया, ठीक, आपका लिखकर हो गया, आपके पास इसमें चित्र बनाकर हो गया, ये सब इसी अधिकार के अंतर्गत आते हैं। फोन आपके पास जो टेपिंग होती है, है ना, अगर देखो फोन टैपिंग कभी अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आपको ध्यान होना चाहिए, ये भी आपके पास स्वतंत्रता के अधिकार के अंदर ही आता है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा। उसके बाद है निम्न में से किस याचिका का शाब्दिक अर्थ होता है, हम आदेश देते हैं। किसका अर्थ होता है हम आदेश देते हैं? तो इसका होता है परमादेश। परमादेश से समझ में आता है, है ना, और कि हाँ भाई हम आदेश देते हैं। और इसमें एक अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है यार, जो आपके पास राज्यपाल होते हैं, ठीक है, और हमारे पास जो राष्ट्रपति होते हैं, भैया इन्हें आदेश नहीं दिया जा सकता है, ठीक, एक तो ये चीज़ याद रखनी है। उसके बाद बंदी प्रत्यक्ष प्रत्यक्षीकरण का मतलब है ब्रिंग द बॉडी, ठीक है, सह शरीर उपस्थित करना। उसके बाद आपके पास दो चीज़ें यहाँ पे और आती है, जैसे अधिकार परीक्षा, ये होता है भैया आपने किस अधिकार से कोई काम कर लिया, जैसे अगर कोई थानेदार है, ये थानेदार आपका या हवलदार है, ये हवलदार थानेदार का काम कैसे कर सकता है, तो ये अधिकार परीक्षा होता है। उत्प्रेषण, उत्प्रेषण में क्या होता है आपका कि कोई व्यक्ति या कोई भी जो अधिकार क्षेत्र से कोई बाहर जाके कोई काम करे तो फिर उसको उत्प्रेषण बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर कार्य करना, अधिकार क्षेत्र से बाहर, ठीक। तो ये थोड़ी सा आपको याद रखनी है चीजें। आगे बढ़ते हैं। दल बदल निरोधक अधिनियम, ये दल बदल नियम जो अधिनियम है ये आपके पास पंद्रह मार्च, पंद्रह मार्च नहीं होगा, सॉरी फरवरी होगा। यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है आपके पास सही आंसर हो जाता है, तो इसे याद रखिएगा 1985। और इसके बाद दल बदल जो दल बदल निरोध अधिनियम है ये आपका उस समय जो है ज्ञानी जैल सिंह आपके प्रेसिडेंट थे, राष्ट्रपति थे, इससे भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। और ये 10वीं अनुसूची में जोड़ा गया था, कब, 1985 में।
कौन थे उस समय आपके प्रधानमंत्री? आपके पास राजीव गांधी जी। ठीक, तो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखनी है, बाकी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। बाकी दल बदल का मतलब आपको पता होगा, किसी भी व्यक्ति को दल बदलने से रोकने के लिए अधिनियम लाया गया था। उसके बाद यहाँ पे ट्वेल्व है, कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है। देखिए आपके पास एस टी एस टी आयोग, ये तीन सौ तीस में भाई बहुत अच्छी बात है। उसके बाद आपके पास प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग, यहाँ पे ये वाला जो है ना, ये वाला नाइनटीन फिफ्टी टू का नहीं है, ये नाइनटीन फिफ्टी थ्री का है। ठीक, और ये कब लेके आया गया था? ये उनतीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी थ्री को लाया गया था। यहाँ पे आ, बाकी ये 1993 ये वाला सही है और 332 वाला, जहाँ पे एस सी एस टी विधानसभाओं में आरक्षण के लिए 332 है और यहाँ पे एस सी एस टी लोकसभा के लिए जो आरक्षण है वो आपके 330 में आता है। आगे राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? देखिए अधिकतर समय जो भी अध्यादेश का होता है वो छह माह होता है, ठीक है, सिक्स मंथ प्लस सिक्स वीक। अब ये छह माह तो वैसा हो गया, मतलब जब तक आपका आ, सत्र शुरू नहीं हुआ है, लेकिन जब संसद का सत्र शुरू हो जाएगा उसके बाद सिक्स वीक, सिक्स वीक मतलब छह सप्ताह, तो छह सप्ताह के अंदर आपको क्या करना है, आ, मतलब जो सत्र शुरू हो जाता है उससे प्रारंभ में छह सप्ताह के अंदर रखा जाना अनिवार्य है। ये हुआ इसका मीनिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के राष्ट्रपति के पास निम्न में से कौन सी वीटो शक्ति होती है? देखिए यहाँ पे पूर्ण निषेध की शक्ति होती है, आपके पास निलंबन की भी होती है, पॉकेट वीटो भी होता है। उपरोक्त सभी जो है यहाँ पे इसका आंसर हो जाता है। पूर्ण निषेध का मतलब क्या होता है भैया? विधेयक को समाप्त कर देना, कोई भी विधेयक उसको समाप्त कर देना। निलंबित का मतलब होता है आपके पास सिंपली साधारण जो बहुमत होता है उसको साधारण बहुमत से मतलब समाप्त कर देना। और पॉकेट वीटो ये ऐसा विधेयक होता है जिसमें निर्णय नहीं दिया, दिया जाता है, ठीक है, तो ये भारत में ही है, तो इसको भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। भारत के राष्ट्रपति के रूप में राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। तो देखिए इसका जो चुनाव किया गया था ये संविधान सभा द्वारा किया गया था, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ग्यारह दिसंबर 1946 को। अब जो ये बैठकें हुई थी उसको भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। एक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को पहली बैठक हुई थी, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। दूसरी बैठक आपकी जो हुई थी वो ग्यारह दिसंबर को हुई थी, ग्यारह दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स। और जो इसकी थर्ड हुई थी आपके पास वो हुई थी थर्टीन ऑफ दिसंबर 1946। चलिए आगे बढ़ेंगे। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अनुसूचित जनजातियों के लिए एक पृथक राष्ट्रीय आयोग गठन का प्रावधान किया गया? तो इसमें आपको ध्यान रखना है यहाँ पे जो उनबेवां संविधान संशोधन है यहाँ पे, ठीक है, 2003 का होगा मे बी, ठीक। तो इसमें जो है पृथक आपके लिए एक राष्ट्रीय आयोग का गठन का प्रावधान किया गया। अब ये किस आर्टिकल में, वैसे जो आर्टिकल 338 कहता है इसमें आपके पास अनुसूचित जनजाति आयोग है, इसी में चेंज कर दिया गया, फिर थ्री एट थर्टी एट से फिर ए बना दिया गया और फिर बी बना गया ओबीसी वाला, अगर आपको थोड़ा सा याद है। बाकी बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इसको मिनी constitution भी बोला जाता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे चेंजेस किए गए थे, ठीक। यहाँ पे आपका लोकसभा और राज्यसभा का जो कार्यकाल है उसे छः साल तक भी बढ़ाया गया था, जो उसके चवालीसवें संविधान संशोधन के बाद छः से अगेन पाँच साल कर दिया गया था। इसे भी याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आपातकाल में किस राज्य की विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है? बहुत आसान है, सभी ने किया होगा। भैया देखिए ये विधानसभा की जो अवधि बढ़ाई जा सकती है वो बढ़ा सकता है आपके पास राष्ट्रपति जी बढ़ा सकते हैं, ठीक। 352 आप सभी को पता होगा, 352 इसमें क्या है आपके पास राष्ट्रीय आपातकाल। और फिर तीसरा हमारे पास जो आता है एक 354 आता है। 354 में क्या है आपके पास, ये आपके पास वित्तीय आपातकाल है।
वित्तीय आपातकाल। और 356 इसमें क्या होता है आपके पास संवैधानिक तंत्र की विफलता। तो ये कुछ हमारे पास आपातकालीन संबंधी जो शक्तियां हैं वो इनसे रिलेटेड है, तो इसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इसमें तो क्वेश्चन कुछ और था ना, आपातकाल में किस राज्य को विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है, तो राष्ट्रपति नहीं बढ़ाएगा ना इसे, तो संसद बढ़ाएगा, याद रखिएगा इसे। चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव प्रस्तावित किया जा सकता है। कहाँ पे किया जा सकता है? देखो भैया, ये केवल आपके पास राज्यसभा में होता है। सभापति उपराष्ट्रपति राज्यसभा का ही होता है। किसके अंतर्गत आता है भैया? जो हमारे पास है आर्टिकल 360, ठीक। तो अगर ऐसा करवाना होता है तो राज्यसभा में इसे रखते हैं और लोकसभा में भी इसे पारित करवाना होता है। आगे बढ़ेंगे, किसने दो पूर्ण अवधियों के लिए भारत के उपराष्ट्रपति पद का संभाला था? तो यहाँ पे आपके पास एस राधा एस राधाकृष्णन, ठीक है। तो यहाँ पे इसके आंसर हो जाएंगे। तो इन्होंने जो है 1952 से लेकर 157 तक, वैसे इसमें आते हैं आपके पास हामिद अंसारी, आप इसको भी चेक कर सकते हैं हामिद अंसारी जी के बारे में। ये हामिद अंसारी जी भी जो थे आपके पास ये 2007 से लेकर और 17 तक, यानी 2017 तक ये भी रहे हैं उपराष्ट्रपति। तो अभी यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, हालांकि इसे देख लीजिएगा। तो अभी के लिए आपके पास राधाकृष्णन इसका आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व किस बात पर निर्भर करता है? तो ये किस बात पर निर्भर करता है भैया? ये करता है आपके पास राज्य की जनसंख्या पर, ठीक। अब राज्यसभा में आप सभी लोग जानते होंगे भैया, यहाँ पे अप्रत्यक्ष चुनाव होता है यहाँ पे, और जो संसद का इसे स्थायी सदन भी बोला जाता है, ठीक। और कैसा होता है यहाँ पे? अप्रत्यक्ष चुनाव से यहाँ पे लोगों को भेजा जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। राज्यसभा का अध्यक्ष सभापति कौन होता है यहाँ पे? देखिए यहाँ पे आपका क्या राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है? नहीं किया जाता है। संसद द्वारा चयनित नहीं होता है। राज्य परिषद सदस्य द्वारा चयनित नहीं होता है, ठीक है। सभापति कौन होता है यहाँ पे? उपराष्ट्रपति हो जाता है। तो इनमें से यहाँ पे कोई नहीं, इसका आंसर आपके पास हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो राज्यसभा का जो सभापति है वो किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है? वो आर्टिकल आपके पास 64 में आ जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चयन आपको करना है। आर्टिकल 331 है, राष्ट्रपति लोकसभा में आंग्ल जो भारतीय समुदाय के दो सदस्यों को मनोनीत करता है। तो देखिए ये यहाँ पे जो है ये बात जो है ये 330 31 में आपके पास सही बात है ना, ये तो आता है 331 में। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है यार कि 2020 में आपके पास 104 ये संशोधन हुआ है और यहाँ पे जो एंग्लो इंडियन की दो, दो सीट हुआ करती थी इसको खत्म कर दिया गया है, ठीक। तो पहला तो बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे क्या है, 102वें संविधान संशोधन ने एंग्लो इंडियन का नामांकन समाप्त कर दिया। जी नहीं, ये 104वां संवैधानिक संशोधन था। आगे वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए संस्थानों का आवंटन किस वर्ष जनगणना पर आधारित है? तो ये आपके पास 1971 है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो आपके पास 2001 में चौरासीवें संवैधानिक संशोधन हुआ और तब से लेकर ये जो है 2026 तक इसको जो है बढ़ा दिया गया है। भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन व्यवस्था किस वर्ष लागू की गई थी? तो ये गई थी 1976। बस फैक्ट्स हैं, इनको थोड़ा ऐसे ही याद रखिएगा। लोकसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए भैया? कम से कम आपके पास। प्रथम लोकसभा का गठन कब किया गया था? तो प्रथम लोकसभा का जो गठन किया गया था वो किया गया था आपके पास 17 अप्रैल को 1952। यहाँ पे जो अध्यक्ष थे, देखिए कभी कभार ये पूछा जाता है जीवी मावलंकर, जीवी मावलंकर ये इसके आपके पास पहले अध्यक्ष भी रहे हैं। और उपाध्यक्ष उपाध्यक्ष आपके जो रहे हैं वो रहे एम ए अयंगर। ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये वाला थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लिया जाता है कभी कभार। लोकसभा की अधिकतम संख्या सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए? तो देखिए ये आपके पास 552 होनी चाहिए और जो सदस्य संख्या है वो आपके पास किसमें, आपके पास आर्टिकल 81 में। वह प्रधानमंत्री जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही त्याग पत्र दे दिया था, तो कौन थे ऐसे प्रधानमंत्री? तो ये आपके पास थे भैया चौधरी चरण सिंह, ये थे। ठीक है, अच्छा मोरारजी देसाई, हम इसके बारे में, इनके बारे में हम क्या जानते हैं, ये पहले गैर कांग्रेसी थे। थर्टी थ्री क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। संघीय मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो देखिए संघीय मंत्रिपरिषद के बारे में बात हो रही है, तो जो संघीय मंत्रिपरिषद होता है वो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। ठीक, आपके पास आर्टिकल 74 होगा, याद होगा सभी को। राष्ट्रपति सलाह देते हैं किसके लिए? एक मंत्रिपरिषद के लिए। बाकी यहाँ पे मंत्रिपरिषद में आपके पास पीएम आते हैं और उनके साथ अन्य मंत्री आ जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक और है, ये तो व्यक्तिगत रूप लिखा हुआ है, अगर सामूहिक रूप लिखा जाए तो फिर आपके पास लोकसभा इसका आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का क्या अर्थ है? तो शून्यकाल का अर्थ होता है प्रश्नोत्तर काल। ये वो टाइम पीरियड होता है जहां पे आपके पास आ, क्या पूछा जाता है, जहां पे डायरेक्टली आपके पास क्वेश्चन पुटअप होते हैं। ठीक, तो जो तारांकित तारांकित प्रश्न होते हैं वो तो एक लिखित रूप में होता है, एक अलिखित रूप में होता है, लेकिन ये वाले जो प्रश्न होते हैं यहाँ पे जो व्यक्ति होता है वो आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, मतलब यहाँ पे प्रिपरेशन के लिए आपको वक्त नहीं मिलता है। और ये वैसे जो आ, आ, ये प्रश्नोत्तर काल होता है ये वैसे संसद की जो प्रक्रिया और नियमावली है उसमें नहीं है, तो इसमें जो है बिना सूचना के जो लोक महत्व वाले मुद्दे होते हैं उन पर प्रश्न पूछा जा सकता है। भारत के पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार किसे कहा जाता है? ये आपने आपने नाम सुना होगा। तो यहाँ पे आपके जो होंगे वास्तुकार बोला है, ठीक है, तो यहाँ पे इनमें से कोई नहीं, इनका आंसर आ जाता है। इसका आंसर कौन होना चाहिए आपके पास? बलवंत राय होने चाहिए। सुमेलित इसमें कौन सा नहीं है? देखिए इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है आपको ये बताना है। और इसमें जो आपके पास ये समिति है कौन सी, एल एम सिंघवी समिति, ये आपके पास 1988 की नहीं है, ये आपके पास 1986 की है। इसके अलावा मेरे पास यहाँ पे अशोक मेहता समिति, इन्होंने आपके पास अगर आपको ध्यान होगा इसने यहाँ पे द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश इन्होंने की थी। यहाँ पे 34 की तरफ बढ़ेंगे, निम्न में से किस समिति की सिफारिश पर पंचायत राज को संवैधानिक दर्जा मिला? तो यहाँ पे कौन सी समिति थी यहाँ पे? तो ये वाली जो समिति आपके पास, इसको बोला जाएगा आपके पास एम एल सिंघवी समिति। ये भी हमने जस्ट चर्चा की थी, इसके बारे में बात की थी 1986 में। उसके बाद जो अशोक मेहता समिति है, इन्होंने क्या मतलब बोला था, ये 1977 की है और इन्होंने जो पंचायत राज है उसकी व्यवस्था को मजबूत करने हेतु तो ये समिति बनाई गई थी। बाकी इसमें और भी चीजें इसको पढ़ते रहिएगा। बात करेंगे यहाँ पे खंड स्तर पर पंचायत समिति एक क्या है, तो खंड स्तर पर पंचायत समिति एक प्रशासनिक प्राधिकरण है। ठीक, तो यहाँ पे एक ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति एक सिंपल एक प्रशासनिक प्राधिकरण है, ये अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान के 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? तो यहाँ पे इकसठवां संवैधानिक संशोधन है भाई, इसमें आपके ये कर दी गई थी घटाकर, और कौन सा ये 1988, ये संशोधन हुआ था 1988 में। ठीक, और अगर हम मताधिकार की बात करें, मताधिकार आपके पास किसमें आता है, आर्टिकल 326 के अंतर्गत आता है।
निम्न में से कौन सा संविधान संशोधन केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार को सीमित करता है? तो ये है आपके पास 91 संविधान संशोधन, ये आपके पास 2003 में हुआ था, ठीक है। तो इससे पहले क्या होता था, जो मंत्रिमंडल का आकार होता था वो परिस्थितियों के अनुसार जो है निर्धारित किया जाता था, लेकिन यहाँ पे सीमित कर दिया गया। संविधान में संशोधन की पहल की जा सकती है, तो आपके पास जो संसद के किसी भी सदन में जो है संशोधन की पहल की जा सकती है, आप सभी लोग जानते हैं 368 ये इसमें आता है संविधान संशोधन में, और सबसे पहले जो संशोधन किया जाता था वो 1951 में किया गया था। कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? आप सभी लोग जानते होंगे जो बयालीसवां संविधान संशोधन है इसको मिनी constitution बोला जाता है, और कभी कभार एग्जाम में पूछा जाता है समाजवादी हो गया, यहाँ पे आपके पास धर्मनिरपेक्ष हो गया, और यहाँ पे अखंडता, ये यहाँ पे शब्द जोड़े गए थे। क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ बढ़ेंगे। निम्नलिखित कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव करना है। निर्वाचन आयोग किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय अथवा प्रादेशिक दल के रूप में मान्यता प्रदान करता है, तो क्या ये बात सही है? नहीं, ये बात बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बात सही है ये वाली। वर्तमान में राष्ट्रीय दलों की संख्या 7 है, जी नहीं, वर्तमान में 7 नहीं है, तो पहला आपके पास जो है आ, पहला गलत हो जाता है, पहला सही हो जाएगा और दूसरा यहाँ पे गलत। तो आज की इस वीडियो में हमने लगभग 40 क्वेश्चन किए। उम्मीद करता हूँ कि ये 40 के 40 क्वेश्चन आपको एज अ रिवीजन के तौर पर कुछ चीज़ें समझने को मिली होंगी, सीखने को मिली होंगी। तो बात करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना ही।